ओन्लाइन सिक्षन कक्षा में बी ये संस्कृत द्यूति वर्स के प्रथम प्रश्न पत्र का अध्यन करेंगे आज इस कक्षा में अभिज्यान शाकूंतलम के प्रथम अंक के प्रथम स्लोक का अध्यन कर रहे हैं स्लोक इस प्रकार है या स्रस्टिह स्रस्टुराध्या वहति विदिहूतं या हविर्याच होत्री ये द्वे कालं विधत्य है सुरुति विशय गुना या स्थिता व्याप्य विश्वं या माहु सर्व बीज प्रकर्तिरितियया प्राणिनह प्राण वंतह प्रत्यक्षाभी प्रपन्नस्तनु बिरवतु वस्ता विरस्टा विरीशह स्लोक का अन्वय इस प्रकार है या स्रस्टुह आद्या स्रस्टिही या विदि हुतम अविह वहती याच होत्री ये द्वे कालं विधत्य है स्रुति विशय गुना या विश्वं व्याप्यस्थिता या सर्व बीज प्रकतिही इति आहू यया प्राणिनह प्राण वंतह ताभी ही प्रत्यक्षाभी अस्ठाभी ही तनु बिही प्रपन्नह इशह वह अवतु स्लोक के कठिन शब्दों का आर्थ स्रस्टू अर्थात स्रस्टा विदाता ब्रह्मा की आद्या सर्व प्रत्मा अर्थात शिव की प्रत्म जल्मई मोर्ती विदी हुतम नियम पूर्वक हवन की गई हवि हव्य सामग्रियां होत्री यजमान रुपी मोर्ती द्वे कालम दिन और रात का निर्मान करने वाली क्रमसे सूर्य एवं चंद्र रुपीनी दो मोर्तियां सुर्थी स्रवनेंद्री अर्थात कान या कर्ण विशे कर्ण का विशे शब्द अर्थात आकास रुपी मोर्ती सर्व बीज सभी अन आदी बीजों का प्रकती उत्पती अर्थात प्रत्वी रुपी मोर्ती प्राणिनें चेतन संसार प्राण वनते हैं जीवंत जरते हैं अर्थात वायु स्वरूपा मोर्ती अस्टाभी आठ तनुभी मोर्तियों से प्रपन्य युक्त है ईशे भगवान शंकर वह सभी पाठकों दर्सकों एवं नट आदी पात्रों की अवतु रक्षा करें अनुवाद इस प्रकार हैं जो सरष्टी निर्माता ब्रह्मा की प्रथम रचना है अर्थात जल मई मोर्ती क्योंकि एसी मान्यता है कि सरष्टम जल उत्पन हुआ था जो सास्र विधी से हवन की गई सामगरियों को देवताओं के समीप ले जाती है एसी अगनी रूपा मोर्ती क्योंकि मान्यता है कि अगनी ही हवन की गई सामगरियों को देवताओं को ले जाता है जो हवन करने वाली अर्थात यजमान रूपी मोर्ती दो कालों का विधान नियम करने वाली अर्थात सूर्य दिनका और चंदर रात का अर्था सूर्य एवं चंदर रूपी मोर्ती जो कर्ण के विशय कान का विशय होता है शब्द और शब्द का जो आसरे हैं अर्थात जो संसार को व्याप्त करके स्थित हैं एशी आकास रुपी मोर्ती क्योंकि शब्द आकास का गुन होता है जिसको सभी बीजों का कारण कहते हैं अर्थात ऐसी प्रत्वी मोर्ती क्योंकि अन्नादी सभी बीज प्रत्वी में ही वपन होकर विकास करते हैं जिसके द्वारा संसार के सभी प्राणी प्राणवान रहते हैं जीवन्त रहते हैं ऐसी वायू रुपी मोर्ती इस प्रकार उपर्युक्त प्रत्यक्स दिखाए देने वाली आठ मोर्तियां जो की जलमई, अगनीमई, यजमान रुपा, सूर्य स्वरूपा, चंदर स्वरूपा, आकास रूपा, प्रत्वी रूपा एवं वायू रूपा इन आठ मोर्तियों से युक्त, समस्त, संसार के स्वामी, भगवान, शिव, आप सभी अर्थात पाठकों, दर्सकों एवं रंगमंच पर अभिने करने वाले नटादी पात्रों की रक्षा करें विशेश में हम लिख सकते हैं कि इस मंगला चरन स्लोक में भगवान, शिव की आशिरवादात्मक स्तुती की गई हैं अतय यह आशिरवादात्मक नानदी है नानदी करते नंदति देवा अश्याम इती नानदी जिससे देवता प्रसंद होते हैं नाटक की निर्विग्न से कुशल समाप्ती के लिए जो सर्व प्रतम स्तूती की जाती है उसे नांदी कहते हैं इस अभिज्यान साकूंतलम नाटक में नांदी में भगवान सिव की आशिरवादात्म स्तूती की गई है स्लोक में प्रियुक्त चंद का नाम सरक्धरा है सरक्धरा चंद में चार चरण होते हैं और प्रतेक चरण में 21 वर्ण होते हैं ये विसेश में हम लिख सकते हैं और विग्यान साकुंतलम का यह स्लोक परतिवगी परिक्षाव में भी इंटर्वी में भी पूछा जाता है यह एक महत्रपून स्लोक है धन्यवाद